हेलो फ्रेंड्स नमस्कार मैं KTS से विवेक आपका इस चैनल पर स्वागत करता हूँ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें लाइक करें ताकि कोई भी नई वीडियो मिस ना हो और साथ ही कमेंट करक कर दोस्तों मैं आज एक नया वीडियो लेकि आया हूँ बैसिक्ली यह वीडियो कॉंटक्ट के उपर है रिद्म कॉंटक्ट और 96 कॉंटेक्ट दो तरीके कांटेक्ट वाइड ली यूज होते हैं इंडस्ट्री के अंदर तो यह बहुत ही बैसिक सा वीडियो है इसमें मैं इस कॉंटेक्ट के बारे में बताऊंगा जो कि बहुत बेसिक कर पाए without any confusion तो यह पुश बटन टाइप के कॉंटेक्ट्स हैं बेसिकली पुश बटन होता है उसमें स्प्रिंग होती है कि जैसे ही आप उसे externally प्रेस करते हो तो यह प्रेस होता लेकिन जैसे ही आप रेलीज करते हो तो इनीशल इनीशल स्टेज अपनी दुबारा रिगेन कर लेता है से मैंसे इसमें एंसी में भी और घ्रीन कलर हम बिसिकली यह झाली दिखाते हैं एंसी के लिए रैड कलर इंडिकेशन होता है, रैड कलर, हमेशा हम इस टॉप के लिए कहीं हमें कुछ इस्टॉप करना होता है, तो सरकीट तोटने या ब्रेक करने के लिएम रैट का एक स्टेंडर्ड है, इंडस्टियल इंडस्टेंडर्ड तो उसी के हिसाब से हम डिफाइन करते हैं, अब बात आती है हमारे no contacts की, no contact क्या अभी initially अगर मैं इस point पे और ये दो point है, ये point एक ये point, अगर हम hard switch भी लेंगे तो उसमें भी ऐसे दो point मिलेंगे हमें, इस point से अगर हम कोई, इस point पे हम कोई connection करते हैं, इस point पे connection, तो ये तब तक open है, ये normally open है जब तक हम कोई external force नहीं ल होगा, ये contact हो जाएगा, close, जैसे कि अभी हो गया, ये close हो गया, उपर आके contact close हो जाएगा, until or unless जब तक इस पर force लगी होती है, ये वाली force जब हम उपर से लगाते हैं, इस पर कोई pressure डालते हैं, तो ये contact close हो गया, तो जो भी contact है, यहां से जो भी power है, मालो zero है, तो वो इध हमारा नो, जो normally क्या रहता है, उपन रहता है, until or unless कोई external force या pressure इस पर नहीं लगता, तो अगर हमें इसे, इसकी state को change करना होता है, तो हमें external इस पर कुछ pressure लगाना होता है, अगर नहीं करते हैं, तो फिर वो open ही रहता है, तो ये हो गया हमारा normally open, अब बात करते हैं, हम normally close की अब normally close में क्या होता है, हमने define की, अब दिखाया है कि वो red color में आई है, ये क्या normally close होता है, इसके भी दो points है, एक ये point है, इन दोनों point पे क्या है, हमारा जैसे कि, अगर हम कोई भी input या कुछ भी हम जो की define कर रहे हैं, कोई भी input हो हमारा कोई भी input हम obtained कर रहे हैं, nc के through, या कहीं पे nc contact लगा हुआ, जैसे emergency में ही लगा हुआ है, तो मैं, जो point हमारा यहां पे, जो भी supply यहां से इस contact पर रहे होगी, वो इसे already मिल रही होगी, तो हम basically इस contact, इस switch को इस लिए, या इस button को इसलिए use करते हैं, जब भी हमें कोई contact break करना होता है, तो इसमें, जैसे कि, इसमें external pressure लगाते हैं तो जैसे इसमें हम लगाएंगे, तो इस contact क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, जैसे कि, आप देख सकते हैं, वीडियो के अंदर, यह अभी break होगा, जैसे ही मैं इसके उपर external pressure लगाऊँगा, तो यह हो जाएगा break, और जैसे ही, मतलब, मैं उपर की तरफ से नीचे, यह red color में रिखाएंगे, इसे pressure लगाता है, यह क्या हुआ हुआ यहाँ पर आ गया, तो it means, यह contact open हो गया, जो supply से यहाँ से मिल रही हो, यहाँ से अब नहीं मिलेगी, अब बात आती है, दूसरी testing की, हम multimeter लेके testing basically कर सकते हैं, कि यह सही है या नहीं, हम continuity mode पर चेक करके, दोनों points को check करेंगे, अगर यह open, it means no working है, same इसी condition में, अगर beep आती ह वो क्या normally open है, अगर आती है, it means, वो normally closed है, तो हम जो भी situation है, चेक कर सकते हैं, multimeter से, तो यह हमारा एक brief description था, कि भई, अगर हमारे पास push button होते हैं, तो हम कैसे उसे दिखा सकते हैं, कि भई, no है, या उसको कैसे समझ सकते हैं, no push button कैसा होता, nc push button कैसा होता, इसी वीडियो के अंदर मैं एक और चीज एड़ करना चाहता हूं, जो कि मैं logic wise एड़ करूँगा, कि हम logic में कैसे दिखाते हैं, no और nc को, so please, see it, यह practical था, वो मैं PLC programming के अंदर दिखाऊँगा, so just wait for that video, I am going to upload that also, मैं उसे भी upload करूँगा, जल्द ही, so दोस्तों, बने रहा हूं, साथ, ता हमें उसके लिए basic idea होने जरूरी है, so thank you, thanks for watching.